हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में बहुत ही आसान भाषा में आप जानेंगे कि हत्या करने की कोशिश IPC की धारा 307 और आपराधिक मानव वध करने का प्रयत्न या आपराधिक मानव वध करने की कोशिश IPC की धारा 308 में क्या-क्या अंतर हैं। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल जरूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबा दें, जिससे आने वाले महत्वपूर्ण वीडियो के आपको नोटिफिकेशन मिल सके। दोस्तों, आते हैं अपने टॉपिक पर। IPC की धारा 307 और IPC की धारा 308 हत्या की कोशिश और आपराधिक मानव वध करने की कोशिश को समझने से पहले आपको ये समझना होगा IPC की धारा 299 जिसे आपराधिक मानव वध और IPC की धारा 300 हत्या को दिया गया है। तो आपको इन दोनों में पहले अंतर समझना होगा। देखिए, IPC की धारा 299 और IPC की धारा 300 में होती है किसी न किसी व्यक्ति की मृत्यु ही, लेकिन इसमें अंतर ये हो जाता है कि अगर किसी व्यक्ति की हम अनजाने में, अनजाने का मतलब ये है गैर इरादतन हत्या, यानी कि हमारा कोई आशय नहीं होता है, उसका पहले से आशय नहीं होता है उसे मारने का, अचानक हम आक्रोश में आके अगर किसी व्यक्ति की हत्या कर देते हैं तो ऐसी कंडीशन में वह आपराधिक मानव वध कहलाता है। और अगर हम जानबूझकर पहले से दुश्मन है या जानबूझकर आशय से अगर हम हत्या करते हैं तो वह हत्या की श्रेणी में धारा 300 में आता है। और दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो डिटेल में चाहिए तो नीचे वीडियो में नीचे लिंक दी गई है, डिस्क्रिप्शन में लिंक दी गई है, वहां जाके आप आपराधिक मानव वध और हत्या में अंतर देख सकते हैं। दोस्तों, अब बात करेंगे IPC की धारा 307 और IPC की धारा 308 में अंतर। IPC की धारा 307 हत्या की कोशिश, तो यहाँ पे पहली शर्त तो ये है कि हत्या की कोशिश जानबूझकर की जाती है और आप जहाँ पर किसी व्यक्ति को आप ऐसी क्षति पहुँचा रहे हैं या उस व्यक्ति पर आप ऐसा कोई आक्रमण कर रहे हैं जिससे उस व्यक्ति की मृत्यु होना निश्चित तय है, जिससे उस व्यक्ति की मृत्यु हो सकती है, पूरी संभावना है, तो ऐसी स्थिति IPC की धारा 307 हत्या कहलाती है। इसके सबसे अच्छा एक उदाहरण है कि या की हत्या का आशय रखते हुए का बंदूक खरीदता है और उसको लोड करता है। देखिए, का ने बंदूक खरीदी और लोड की, का ने अभी कोई भी अपराध नहीं किया है। या पर का बंदूक चलाता है, जैसे ही उसने बंदूक चलाई वैसे ही उसने जो IPC की धारा 307 है उसने हत्या करने का प्रयत्न किया और ऐसी स्थिति में वह हत्या करने के प्रयत्न IPC की धारा 307 से दंडित किया जाएगा। इसमें एक उदाहरण और एक शर्त और है कि अगर मान लीजिए का नाम के व्यक्ति ने एक बंदूक खरीदी, उसे लोड किया और उस व्यक्ति ने उससे फायरिंग की, लेकिन फायरिंग से वो व्यक्ति पूर्ण रूप से बच गया, उसे किसी भी प्रकार की कोई भी क्षति नहीं पहुंची है, यदि वो पूरी तरह से सेव है तो ऐसी कंडीशन में वह IPC की धारा 307 का दोषी नहीं होगा। अगर कोई व्यक्ति पूरा सेव बच गया, उसे किसी भी प्रकार की कोई क्षति, कोई शारीरिक क्षति नहीं पहुंची है, तो ऐसी कंडीशन में IPC की धारा 307 नहीं लगेगी।
दोस्तों, अब बात करेंगे IPC की धारा 308। देखिए, सेम वही फैक्ट्स हैं, लेकिन एक फैक्ट चेंज है। देखिए, हत्या, जब भी हम किसी पर आक्रमण करते हैं तो हमें ये तो ज्ञात होता है कि भाई इससे उसे शारीरिक क्षति पहुंचेगी और उसकी मृत्यु भी हो सकती है। लेकिन यहाँ जो IPC की धारा 308 है, वहाँ पर गैर इरादतन हत्या, यानी कि हमारा मन में पहले से कोई भी आशय नहीं होता है, हम अचानक प्रकोप में आके उसकी हत्या करने की कोशिश करते हैं, जो कि आपराधिक मानव वध या आपराधिक मानव वध करने का प्रयत्न कहलाता है। और दोनों की सजाओं में डिफरेंस है, दोनों की सजाओं में अंतर है। IPC की धारा 307 में वहीं 10 वर्ष की सजा हो सकती है, तो वहीं IPC की धारा 308 जो हम जानबूझकर जानबूझकर प्रकोप में आकर आपराधिक मानव वध करने की कोशिश करते हैं, तो वहां पे हमें 3 साल से लेके 7 साल तक का कारावास हो सकता है। दोस्तों, अगर सरल भाषा में कहें तो सीधे तौर पर देखिए, आपराधिक मानव वध करने की कोशिश, यानी कि हमारा पहले से कोई दुश्मनी नहीं, पहले से कोई मन में विचार नहीं, हम अचानक प्रकोप में आके किसी व्यक्ति की जान लेने की कोशिश करते हैं तो वह कहलाती है आपराधिक मानव वध करने की कोशिश। तो दोस्तों, वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें और किसी भी प्रकार का कोई भी क्वेश्चन हो तो कमेंट करके अवश्य पूछें और चैनल सब्सक्राइब करें और महत्वपूर्ण वीडियो पाने के लिए बेल आइकन दबा दें, जिससे आने वाले वीडियो के आपको नोटिफिकेशन मिल सकें।